Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम है Pravej Alam और आप देख रहे हैं टेक एंड अर्न। दोस्तों, आज मैं आप सबको इस video में बताने वाला हूं realme phone में लॉक कैसे लगाते हैं। हालांकि सभी फ़ोन्स में लॉक लगाए जा सकते हैं, बट मेरे पास realme phone है तो मैं स्पेशली realme phone के बारे में बताने वाला हूं कि लॉक कैसे लगाया जाता है। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप इसमें कोई भी लॉक लगा सकते हैं। स्क्रीन लॉक में जैसे face lock, fingerprint lock, pattern lock, password lock, आप जो भी लॉक लगाना चाहते हैं बिल्कुल आसानी से लगा सकते हैं। चलिए सीख लेते हैं कैसे लगाना है। ये ट्रिक सभी realme phones में काम करेगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिए। और साथ ही साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे और ऑल पर सेलेक्ट कर लें। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए सबसे पहले हमें सेटिंग को ओपन करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग को। यहाँ पे फ़ोन की सेटिंग है, सिंपल से इसे ओपन करते हैं। इसके बाद आपको ऊपर जाना है, फिर यहाँ पे आपको fingerprint, face and password swipe down करने के बाद आपको ऑप्शन दिखाई देगा fingerprint, face and password. Simple सा इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देगा, set lock screen password, add fingerprint and add face. मैं तीनों के बारे में बताऊंगा, फिलहाल इसके बारे में जान लेते हैं। सेट लॉक स्क्रीन पासवर्ड, इस पर क्लिक करने के बाद आप पासवर्ड सेट कर सकते हैं। आपको कॉशन यानी सावधानी दिखाई दी दे रही होगी कि अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाएंगे तो अपने फ़ोन के डाटा को रिकवर नहीं कर सकते हैं, इसलिए आपको पासवर्ड को भूलना नहीं है, ध्यान से लगाना है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद आपको जो भी पासवर्ड डालना है आप पासवर्ड डाल सकते हैं। अगर आप कोई दूसरा पासवर्ड यूज़ करना चाहते हैं यानी कि पैटर्न लॉक रखना चाहते हैं तो आप सिंपल से इस ब्लू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, use a different password type. इस पर क्लिक करने के बाद एक नया ऑप्शन दिखाई देगा, pattern, four digit password, four to sixteen digit password, password with four to sixteen, alpha numeric. तो आप चाहे तो इसमें से किसी का भी यूज़ कर सकते। तो चलिए मैं पैटर्न लगा के दिखा देता हूँ। सिंपल सा इस पर आपको क्लिक करना है। ये पैटर्न का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल सा आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करना है, कम से कम चार डॉट्स रहने चाहिए। जो आप पासवर्ड लगाना चाहते हैं आप इस पर लगा दीजिए। अब यहाँ पे पासवर्ड लग चुका है। अब मैं बताता हूँ फिंगरप्रिंट कैसे ऐड करना है। तो यहाँ पे आपको ऐड फिंगरप्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा बैक आने पर, सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। लेकिन उसके पहले मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बता दूं।
फ़ोन्स में जो पासवर्ड को लेकर हाई सिक्योरिटी होती है दोस्तों, आपको स्क्रीन ऑटोमेटिकली ब्लॉक दिख रहा होगा। जब मैं पासवर्ड एंटर कर रहा था तो स्क्रीन ब्लैक हो गई होगी, क्योंकि ये ऑटोमेटिकली होता है। जब हम लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपको नहीं दिखाया जाता है पासवर्ड, ऑटोमेटिकली ब्लैक हो जाता है। तो उसके लिए सॉरी, आप खुद से भी समझ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे भी पासवर्ड एंटर करने पर स्क्रीन ब्लैक हो जाएगी, तो चलिए कोई बात नहीं। अब यहाँ पर ऐड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका जो भी पासवर्ड है एंटर कर लेना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आगे बढ़ने के लिए आपको आप जो सेंसर है सिंपल सा आपको उस पर अपनी फिंगर को टच करना है। तो मैं इस पर क्लिक करके टच कर लेता हूँ। फिर आपके पास नेक्स्ट पेज आ जाएगा। टच करने के बाद फिर आपको कुछ इस प्रकार से टच कर लेना है, आपकी उंगली लग जाएगी। फिर इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर से आपको टच करना है, अपना फिंगर थोड़ा अच्छे से टच कर लीजिए। अब ये हो गया है। अब आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद आप कुछ इस प्रकार से न्यू पेज पे आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक फिंगर लग चुकी है। आप चाहे तो इसका नेम भी चेंज कर सकते हैं। सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पे जो भी नाम रखना है रख लीजिए। तो मैं एक नेम रख लेता हूँ और इसके बाद सेव कर देना है। आप चाहे तो यहाँ से इसको डिलीट भी कर सकते हैं। सिर्फ सिंपल सा आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको ये डिलीट कर देना है। तो मैं डिलीट नहीं करूँगा। तो आप चाहें तो यहाँ पर और भी फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं। मैक्सिमम आप पाँच फिंगरप्रिंट्स लगा सकते हैं। अब मैं आपको फेस लॉक करके दिखा देता हूँ। तो बैक करता हूँ। बैक आने के बाद यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा ऐड फेस का। सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा एनरोल फेस। तो आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपको अपना फेस डिटेक्ट करवा लेना है। आपको स्क्रीन पे देखना है, ये ऑटोमेटिकली फेस डिटेक्ट हो जाएगा और आप बैक भी आ जाएंगे। तो गाइज आप देख सकते हैं मैं न्यू पेज पे आ चुका हूँ और हमारा फेस लग चुका है। आप चाहे तो इस पर क्लिक करके फेस को डिलीट भी कर सकते हैं। आप गाइज सिर्फ एक ही फेस ऐड कर सकते हैं और फिंगरप्रिंट फाइव ऐड कर सकते हैं। तो गाइज इस तरह से आप पासवर्ड लगा सकते हैं। अब मैं आप सबको बताऊंगा कि पासवर्ड यानी कि टर्न ऑफ कैसे करें या फिर पासवर्ड आपको चेंज करना हो तो वो कैसे करें। तो चलिए उसके लिए भी वही प्रोसेस करना है। सेटिंग में जाना है और वहीं पे जाना है फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड, फिर लॉक स्क्रीन पासवर्ड पे जाना है। आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, turn off password and modify password. Modify password पे आप क्लिक करेंगे।
मॉडिफाई पासवर्ड पे क्लिक करके आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। टर्न ऑफ पासवर्ड के बारे में मैं अभी बताऊंगा, फिलहाल मॉडिफाई पासवर्ड के बारे में जान लेते हैं। तो मॉडिफाई पासवर्ड में आपको अगर आपको पासवर्ड चेंज करना है, कोई और पासवर्ड लगाना है तो सिंपल सा आप इस पर क्लिक कीजिए। अब अपना लॉक स्क्रीन का पासवर्ड एंटर कीजिए। अब यहाँ पे आप चाहे तो जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं कर सकते हैं। आपको न्यू पासवर्ड एंटर करना है, आप जो भी लगाना चाहते हैं तो आप पासवर्ड एंटर कर दीजिए। गाइस पासवर्ड मैंने एंटर कर लिया है, अब मेरा पासवर्ड चेंज हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि पासवर्ड बंद कर दे सारे पासवर्ड्स, तो यहाँ पे टर्न ऑफ पासवर्ड पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे चाहें तो डिसेबल कर सकते हैं। डिसेबल पर क्लिक करते हैं, आपने जो भी फिंगरप्रिंट्स फेसेस जितने भी लगाए हैं सारे के सारे डिसेबल हो जाएंगे। तो सिंपल से आपको डिसेबल पर क्लिक करके हटा लेना है। अगर आप चाहते हैं तो डिसेबल पर क्लिक करके अपना पासवर्ड टर्न ऑफ कर सकते हैं। फिलहाल मुझे नहीं करना है तो मैं कैंसिल कर लेता हूँ। तो इस प्रकार से आप पासवर्ड लगा सकते हैं रियलमी फ़ोन्स में, आप उसे डिलीट भी कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया या फिर किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं इस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। Thanks for watching this video.